नमस्कार स्वागत है आप देख रहे हैं अजे भारत मैं हूं तनुट्रिया नए साल के मौके पर कई यूजनाय जो भारत सरकार द्वारा यानि कि किन्र सरकार द्वारा चलाएंगे वो भी खत्म हो जाएंगी क्या सकते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से कई लोगों को इसके बारे में भी जानकारी मिलेगी कि क्या क्या जो परिवर्तन होने वाले हैं क्या कुछ के दाम बढ़ने वाले हैं और क्या कुछ नया होने वाला है नए साल में आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक करने की भी जो आखरी तारीक थी वो भी खत्म हो गई है और एक जन्वरी से उसके लिए भी लोगों की जो चिंताएं हैं वो बढ़ जाएंगी साथी साथ LPG गैस के दामों में भी व्रिधी दर्च की जाएगी इसके अलावा केंद सरकार के द्वारा जो स्कीम चलाई जा रहे थी सबका विकास उसकी जो अवधी है वो भी एक जन्वरी 2020 को समाप्त हो जाएगी और साथी साथ क्या कुछ नया होगा वो भी आपको बताते हैं एक जन्वरी 2020 से भारत में कई बड़े बदलाव होने जा रहे हैं इन बदलावों का आपकी जिंदगी पर सीधा असर पड़ेगा इन नए नियमों से जहां एक और आपको राहत मिलेगी वहीं आगर आपने कुछ बातों का ध्यान नहीं रखा तो आपको आर्थिक नुकसान भी हो सकती है इनने रसोई गया सिलिनर के दाम आधार पैन कार्ड, लिंक्टिंग, SBI, डेविट कार्ड सबका विश्वास सरकारी योजना आदिशा मिल है अगर अपने 31 दिसंबर तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं किया है तो आपको बड़ा नुकसान हो सकता है अगर विखा के आदिश के अनुसार एक जन्वरी के बाद से भी पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं होंगे वो रद हो जाएंगे ऐसे pancard जो आधार से लिंक नहीं होंगे उनका इस्तिमाल किसी प्रकार्ड भी लेंदेन के लिये नहीं किया जाएगा वे आमानने हो जाएंगे हाला कि सरकार ने अभी एस-पर्स नहीं किया है कि एक बार जो पैन कार्ड निस्क्रिये कर दिये जाएंगे तो समय सीमा के बार भी री एक्टिवेट किया जा सकेगा या फिर नहीं बता दू कि 31 मार्ज को जाड़ी की गई है दिसुशना के अनुसार वितमंत्राले ने साफ कहा था कि अगर किसी के पास पैन और आधार कार्ड दोनु हैं तो उन्हें जोरना अनिवार रहे और इस वर्ष की शुरुवात में हाई कोट ने धी पैन कार्ड और आधार लिंक के को अनिवार बताते हुए आएकर अधिनियम की धारा 149 को बरकरा रखा था साथ इसाथ एक जनवरी 2020 से रसोई गयास सिलिंडर की कीमत में बदलाव हो जाएगा इससे पहले लगतार 4 महिने तक रसोई गयास के दाम में इजाफा हुआ था इसलिए को सकता है कि जनवरी में फिर आम आधिनियों को जटका लगेगा गयास वितरन कंपणी प्रतेक महिने की एक तारीक को कीमतों को समिछा करेगी जिसके बाद निर्ने लिया जाएगा कितना कीमत तैक किया जाएगा और क्या कुछ बदलाव किये जा सकते हैं हलाकि रसोई गयास के दाम में व्रिधी होने के बाद आम लोगों को इससे काफी दिक्कते होंगी और दाम बढ़ने के वज़े से इसका असर भी पड़ेगा 31 दिसंबर के बाद से कई ATM कार्ड और डेविट कार्ड भी बंद हो जाएंगे ऐसे में ग्राहकों को दिक्कतों का सामना करना पर सकता है इस अंदर्द में देश के सबसे बड़े बैंक स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने अपने खाता धारकों के लिए इलर्ट भी जाई किया था ऐसे में कार्ड को बदलवाने के लिए ग्राहक तुरंत बैंक में संपर करे क्योंकि एक जनवरी 2020 से उनके कार्ड से लेन दिन पूरी तरह से बंद हो जाएगा अला कि SBI ने कहा है कि वो फिलहाल चल रहे है अपने मागनेटिक स्ट्राइप डेविट कार्ड का प्रियोग बंद करने जा रहा है एक जनवरी 2020 से केवल EMV चिप और पिन वाले कार्ड ही प्रियोग किये जा सकेंगे भारती रिजर्व बैंक के आदेश से ऐसा करना जरूरी है अला कि आदेश के अनुसार भारत में चल रहे हैं सभी बैंकों को मागनेटिक स्ट्राइप वाले डेविट का प्रियोग इस साल के अंतक पूरी तरह से बंद कर देना है साथी साथ नए साल में भी एक योजना भी बंद हो जाएगी वैसे तो भारत सरकार कई सरकारी योजना मौजूद हैं इसका पाइदा आम लोग उठा रहे हैं साथी साथ आम लोगों को इसे काफी फाइदा भी हो रहा है लेकिन इन सब में से एक सरकारी योजनाव अगले साल से यानी कि 1 जनवरी 2020 से बंध होनी जा रही है आपको बता रहे हैं कि सबका विश्वास स्कीम की है जो 1 जनवरी 2020 से बंध हो जाएगी अगर आप भी सरकारी योजनाव का लाफ उठाना जाते हैं तो इसी महारेजिस्ट्रेशन करा ले वित्यवर्स 2019 से 20 के आम बजट में सबका विश्वास स्कीम की शुरुवात की गए थी और वित्यमंत्राले ने अप्रत्यक्षकरोत के लंबित विवाद को निक्टारा करने के लिए यह बनाई गए थी जिसमें करदाताओं को बकाया राजस्व वुक्तान के लिए आसान मौके दिये जा रहे हैं इसलिए अगर आप भी सर्विस टैक्स या एकसाइस ड्यूटी संबंधित विवाद से जुरे हैं तो यह योजना आपके लिए भी लाबदायक हो सकता है तो एक जनवरी 2020 तक कई इस सारे जो पहली है उसके गौर करने की जरूवत है आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक करवाने की आखडी जो तारीक थी वो 31 दिसंबर तक थी हलाकि जो लोग नहीं इसको करवाए है वो जल से जल इसे करवाने की कोशिश करें इसे आम लोगों को काफी दिक्कते होंगी साथ ही साथ SBI गर्रेट कार्ड में भी जो चेंजेज आए हैं वो आप अपने जो नजदी की साखा है SBI बैंक के वहाँ पर जाकर उसे ठीक परवा सकते हैं तमाम बिम्वो पर गौर करने की जरूरत है इसे आम लोगों को काफी दिक्कते हो सकती हैं अगर वह ध्यान नहीं दें तमाम बड़ी खब्रों की अपडेक के लिए आप देखते रहे हैं अजय भारत